नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeep chauhan और आप देख रहे हैं khabarhaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी। दोस्तों, एक कहावत आपने बहुत बार सुनी होगी, मुझे नहीं मालूम उस कहावत के पीछे कहानी क्या है और उसका मतलब भी क्या है, नहीं सही में बताऊं मुझे नहीं मालूम, लेकिन कहावत कुछ इस तरह की है कि चौबे चले छब्बे बनने और दूबे बन के रह गए। मतलब कुछ बहुत बड़ा बनने की चाह में निकले थे, लेकिन जो पहले थे उससे भी छोटे रह गए। एक और कहावत थी, कौवा चला हंस की चाल तो अपनी भी भूल गया। तो ये दोनों कहावतें, मैं आपको आज कहावतों की कोई क्लास नहीं बता रहा। दरअसल ये कहावतें जिस शख्स पे लागू होती है ना, जिस शख्स को मैं आज आपको बात कर रहा हूँ, उस पर बड़ी फिट बैठती है। अब ये एक शख्स है, जरा इनको ध्यान से देखिए, इनका नाम है रघुनंदन राव माधवनेनी, माधवनेनी, माधवनेनी या जो भी है। ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है मेदक कॉन्स्टिट्यूएंसी तेलंगाना से, और ये BJP के सांसद है। BJP के सांसद है मेदक कॉन्स्टिट्यूएंसी तेलंगाना से, और ये BJP के स्टेट सेक्रेटरी भी हैं। ये भाई साहब बहुत ज़ोरों शोरों से इन्होंने कहा कि मौके पे चौका मारना है। जैसे BJP में कल्चर है ना कि चमचागिरी करनी है तो गांधी नेहरू परिवार को जितना जलील कर सको करो, तो चमचों में आप ऊपर आते रहते हो धीरे धीरे। तो इन्होंने भी कहा मौके पे चौका मारते हैं। तो ये भाई साहब, अभी आपने देखा होगा कुछ दिनों से आप सब लोग कमेंट में भी कर रहे हैं कि एक बांग्लादेशी पत्रकार है, मैं उसका नाम भी नहीं लूँगा क्योंकि फिर लोग सर्च करने लग जाते हैं उसके बारे में और फिर उसको बे बेवजह तूल मिलता है। तो उस बांग्लादेशी पत्रकार ने एक मैगजीन, ग्लिट्स मैगजीन करके, उसमें एक आर्टिकल छापा है rahul gandhi को लेकर, जिसमें एक तरह से चरित्र हनन करने की कोशिश की गई rahul gandhi की पूरी तरह से। वो बांग्लादेशी है इसलिए सुरक्षित है, अगर भारत में होते तो अब तक उन पे कितने केस हो गए होते। और मज़े की बात है, हमारी नेशनल मीडिया उसको प्लेटफॉर्म देती है, शर्म की बात यह है। खैर वो छोड़िए। तो उस मैगजीन का पे वीडियोस बनाकर किस तरह आजकल भारत में जो है वो फॉरवर्ड किए जा रहे हैं, आपको मालूम है। अब इन भाई साहब ने कहा कि ये सबसे भी ज़्यादा मैं माइलेज लेता हूँ, फुटेज लेने की कोशिश करता हूँ, नेशनल हीरो बनने की कोशिश करता हूँ। तो इन्होंने एक अनोखा तरीका सोचा। इन्होंने क्या किया, ये ब्लिट्स मैगजीन, वो जो मैगजीन की कॉपी लेकर पहुंच गए rahul gandhi के घर। देखिए विजुअल आप, rahul gandhi के घर पहुंच गए। इन्हें लगा कि भाई गेट से कहाँ अंदर जाने देंगे, ये साथ में क्योंकि तेलंगाना से आते हैं तो तेलुगु मीडिया साथ लेके गए थे, मीडिया का तामझाम साथ लेके गए थे, बाहर से भगाएंगे, इनको लगा कुछ हो गया। लेकिन rahul gandhi ने इनका वो इलाज किया, वो इलाज किया कि बाहर जब निकले हैं, जब इन्होंने मीडिया से बात की तो इनका चेहरा उतरा हुआ चेहरा देखने लायक था।
इनको उम्मीद थी कि गेट से अंदर नहीं जाने दिया जाएगा, लेकिन राहुल गांधी को जब सूचना मिली कि कोई ऐसा ऐसा शख्स आया है और ये ये देना चाहता है, तो राहुल गांधी उस वक्त घर में नहीं थे, वो शायद जम्मू कश्मीर में थे या कहीं और थे। उन्होंने कहा, संदेश भिजवाया कि इन भाई साहब को प्यार से अंदर आने दीजिए, रिसेप्शन पे इनसे ले लीजिए जो भी ये देना चाहते हैं। अब इनको अंदर ले जाया गया, अंदर ले जाके बाकायदा इनसे रिसेप्शन पे, रिसेप्शन में जो बैठती हैं उनके घर पे, उन्होंने सब कुछ जो है वो एक हिसाब से लिया, मैगजीन वगैरह जो थी। और जब बाहर आए हैं, जब मीडिया से बात की है, तेलुगु में बात की वो तो नहीं सुनाऊंगा, लेकिन चेहरे पे दिख रहा है कि इनको उम्मीद ही नहीं थी कि ऐसा भी होगा, क्योंकि BJP में आप किसी नेता के अंदर ऑपोजिशन इस तरह का लेके जाए, सवाल ही पैदा नहीं होगा कि आपको गेट के अंदर भी आने दिया जाएगा। यहाँ तो बाकायदा अंदर आने दिया गया, आपसे मटेरियल लिया गया। राहुल, हाँ एक चीज़ और इसमें इंपॉर्टेंट, राहुल गांधी ने यह भी मैसेज भिजवाया था इनको कि इनसे कहिए कि अभी मैं घर पे नहीं हूँ, जब मैं आऊँगा तब आप आ जाइए, मैं आपसे मुलाकात भी करूँगा बाकायदा ही। ऐसा भी राहुल गांधी ने इनको मैसेज भिजवाया। सोनिया गांधी अंदर थी, लेकिन वो आपको मालूम है कि तबीयत नासाज होने की वजह से वो ज़्यादा लोगों से नहीं मिलती है। ये मैसेज राहुल गांधी के स्टाफ ने इनको दिया कि वो कह रहे हैं कि जब मैं आऊँगा तब आना, मैं आपसे मिलूंगा। लेकिन ये भाई साहब ने कहा कि आया हूँ मैं आज ही दे के जाऊंगा, इन्होंने मना कर दिया। क्यों? क्योंकि ये मीडिया का तामझाम अपने साथ लेके गए थे। इन्हें मालूम था कि मीडिया आज मेरे साथ आया है तो आज ही करना पड़ेगा, दोबारा आऊंगा तो शायद मीडिया ना आए मेरे साथ, और ये दे के आ गए। अब जब राहुल गांधी ने प्यार से, इतने प्यार से इनकी ऐसी उतारी कि इनके चेहरे के हाव भाव ही उड़ गए। और इसीलिए कांग्रेस के नेताओं ने, इन्होंने जब ये वीडियो डाला सोशल मीडिया पे, तो इनसे ये सवाल पूछना शुरू किया कि भाई साहब आप तो चले गए, आपको प्यार से अंदर बुलाया गया, आपसे जो है वो सारा आप जो देना चाहते थे लिया गया रिसेप्शन पे बाकायदा, क्योंकि राहुल गांधी घर पे नहीं थे। सवाल यह है कि क्या प्रधानमंत्री भी किसी से ऐसे मिल सकते हैं? क्या BJP के नेता किसी से ऐसे मिल सकते हैं? क्या उनमें इतनी कुव्वत है कि अपने खिलाफ छपे अनर्गल मटेरियल को, आर्टिकल्स को वो एक्सेप्ट कर पाए, वो भी विपक्ष के सांसदों से, वो भी तब जब उनको पता है कि वो कैमरा टीम लेके साथ आए हैं, सारी मीडिया का साथ लेके आए हैं। अब जब इतना कुछ किसी को प्यार से कहता है ना, किसी को प्यार से शर्मिंदा करना हो तो ये सबसे बेहतरीन तरीका है। किसी को शर्मिंदा आपको बहुत अच्छे से करना हो ना, उसे प्यार से शर्मिंदा कीजिए। जिसको कहते हैं हमारे उत्तर भारत में कहते हैं कि मखमल की शॉल में लपेट के चप्पल मारना, वो तरीका राहुल गांधी ने अपनाया। इसीलिए मैंने कहा कि चले थे ये भाई साहब बेचारे छब्बे बनने, चौबे से छब्बे बनने और दूबे बन के बाहर निकले।
ये ये इस तरह की हालत अब हो गई है BJP के नेताओं की। मैं हैरान इस चीज़ को कि इनके दिमाग में ये आइडिया आया कैसे, आया तो क्यों आया? ये सांसद है, बाकायदा सांसद हैं एक कॉन्स्टिट्यूंसी के और एक नेशनल पार्टी के, वो भी विपक्ष के। और मीडिया के साथ लगा था कि बहुत बड़ा जमावड़ा होगा, बहुत बड़ी खबरें बन जाएगी। अगर इन्होंने खुद ये वीडियो शेयर नहीं किया होता तो किसी को मालूम भी नहीं था कि कोई ऐसा शख्स राहुल गांधी से जाके उस आर्टिकल को लेके मिला है और वो दे के आया है, कॉपी दे के आया उस मैगजीन की बाकायदा। <laughs> यहाँ पर कांग्रेस के मीडिया सेल ने एक और जो है वो शॉट मारा, इसको शॉट मारना कह सकते हैं कि जब ये मिल के आए, बाहर आए, मीडिया से बात की, इन्होंने अपने सोशल मीडिया पे ये डाला, कांग्रेस ने उसी वक्त एक फ़ोटो रिलीज़ करी। और टाइमिंग देखिए, एक फ़ोटो रिलीज़ करी सोनिया गांधी की पीठ पे, उनका जो पपी है, कुत्ता है, वो पीठ पे सोनिया गांधी ने उठाया हुआ है। अब ये इसका लेना देना डायरेक्टली कुछ नहीं है उनके साथ, रघुनंदन जी के साथ कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन उस टाइम पे सोनिया गांधी की फ़ोटो रिलीज़ करना, अब आप समझ सकते हैं कि संदेश क्या है। संदेश बिटवीन द लाइंस जो पढ़ना पड़ता है ना, बिटवीन द लाइंस देखिए, ये कांग्रेस की सोशल मीडिया अब बहुत तेज़ हो गई है, समझदार हो गई, बहुत जागरूक हो गई, बिटवीन द लाइन जो चीज़ें करती है ना, तो इसलिए इस आदमी को मुझे लगता है ज़िंदगी में शायद और कुछ करे ना करे, लेकिन अब इस तरह की हरकत ये सांसद महोदय अब दोबारा नहीं करेंगे कि किसी पे जो है इस तरह का माइलेज लेने की कोशिश करेंगे। शायद मुझे नहीं लगता कि अब ज़िंदगी में दोबारा इनकी ऐसी हिम्मत पड़ेगी। और ये बड़ी हैरानी सी होती है मुझे, जब भी चुनाव आते हैं इस देश में ऐसा क्यों होता है कि एक परिवार पे बाकायदा पर्सनल हमले तेज़ हो जाते हैं। चुनाव तो राजनीतिक मुद्दों पर लड़ा जाता है, लेकिन यहाँ चाहे वो लोकसभा के चुनाव हो, चाहे कोई विधानसभा चुनाव हो, सबसे पहले गांधी नेहरू परिवार के बारे में उल्टा सीधा मटेरियल छापा जाता है, व्हाट्सएप पे फॉरवर्ड किया जाता है, उसको शेयर किया जाता है। और ऐसा भी नहीं कि जो उनकी राजनीति को लेके या उनके इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म कुछ हो, खोजी पत्रकारिता के ज़रिए कुछ खुलासे निकाले हों, कुछ घोटाले निकाले हों, उनकी निजी ज़िंदगी के बारे में बाहर में कुछ उल्टा सीधा लिखा जाता है, वो भी बिना किसी प्रूफ के। इस बांग्लादेशी पत्रकार ने जितना भी उस आर्टिकल में लिखा है वो 99% कोरा झूठ है और सिर्फ सोर्सेज के आधार पे उन्होंने लिखा है, उसका कोई प्रूफ भी नहीं दिया हुआ उसमें। सब जगह उन्होंने लिखा है कि इसने मुझसे कहा, इसने ये कहा, इसने कहा, वहाँ ये छपा था, वहाँ ये छपा था। साथ में ये भी लिखा है कि जिन जिन के बारे में वो छाप रहे हैं उनको उन्होंने पूछा था, उन्होंने उसकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया, ये भी लिख रहे हैं।
rahul gandhi का करेक्टर एसेसिनेशन करने का एक बाकायदा एक पूरा प्लानिंग के ज़रिए ये सब किया गया, क्योंकि वो पप्पू वाला तो उल्टा पड़ गया है और पप्पू सबका पापा बन गया है, तो अब इस तरह का पर्सनल अटैक किया जा रहा है। लेकिन दुख ये होता है कि एक 78 साल की महिला सोनिया गांधी, उनको भी घसीटा जाता है इसमें, और ऐसी ऐसी चीज़ें कही जाती है जो किसी भी राष्ट्र में अलाउड नहीं होनी चाहिए। कल को सोचिए सरकार बदलती है, कोई बाहर का पत्रकार, फिर किसी देश का पत्रकार अगर प्रधानमंत्री, आज के मौजूदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में कुछ ऐसा उल्टा सीधा लिखते हैं और देश की मीडिया, देश की नेशनल मीडिया, राष्ट्रीय मीडिया, सरकारी मीडिया उसको प्लेटफॉर्म देता है, तब क्या BJP इसको एक्सेप्ट करेगी? नहीं करेगी और ना करना चाहिए। मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि इस वक्त कांग्रेस इस मुद्दे को लेके बोल क्यों नहीं रही कि भाई दूरदर्शन जैसा चैनल क्यों उस पत्रकार को प्लेटफॉर्म दे रहा है जो बिल्कुल झूठ लिख रहा है। अगर कोई भारत का पत्रकार कह रहा हो समझ में आता है, एक बांग्लादेशी पत्रकार के झूठ को आप जगह दे रहे हैं क्यों? या तो उस बांग्लादेशी पत्रकार को स्पॉन्सर किया जा रहा है जो इतना कुछ कर रहा है, वो भारत के एक लीडर ऑफ अपोजिशन के बारे में इतनी खोज कर रहा है, इतनी इन्वेस्टिगेशन कर रहा है, इधर बात कर रहा है, उधर बात कर रहा है, यहाँ जा रहा है, वहाँ जा रहा है, उसका खर्चा कौन उठा रहा है, उसको स्पॉन्सर कौन कर रहा है? सबसे बड़ा सवाल है कि उस आदमी को स्पॉन्सर कौन कर रहा है, क्यों उसकी खबरों को इंडिया में इतना फॉरवर्ड किया जा रहा है? इसका पता लगना बेहद ज़रूरी है कि इस शख्स को स्पॉन्सर किस, किसके द्वारा किया जा रहा है। आज नहीं तो कल पता तो लगेगा, लेकिन जिस दिन पता लगेगा फिर क्या होगा, फिर कोई और किसी और को स्पॉन्सर करेगा। तो ये ट्रेंड इस देश के लिए, एक अच्छी मजबूत लोकतंत्र के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। ये जो पर्सनल अटैक उन शख्स पे पर, पंडित जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू, अब तो मोतीलाल नेहरू तक पहुंच गए, ये भाई साहब तो मोतीलाल नेहरू तक पहुंच गए। मोतीलाल नेहरू से करेक्टर एसेसिनेशन शुरू करते हुए जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, सोनिया गांधी, rahul gandhi तक पूरा करेक्टर इन्होंने कर दिया। देश के पहले प्रधानमंत्री का करेक्टर एसेसिनेशन ये देश का नेशनल मीडिया, इस देश का सरकारी मीडिया कैसे अलाउ कर सकता है, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Facebook पे हमें फॉलो जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में आप भी अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। नमस्कार।